Stelar system और we can say evolution of stele, दोनों ही तरीके से क्वेश्चन आता है कि ये इवोल्यूशन कैसे होता है टेरिडोफाइट्स के अंदर स्टील में, और stelar system क्या होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, हर साल आता है। तो इस, अ, सबसे पहले कि stelar system होता क्या है, तो ये क्या होती है, fundamental unit of vascular system called stele. Stele किसके अंदर होती है, लोअर वेस्कुलर प्लांट्स के अंदर हम इसको स्टील बोलते हैं। बट जो जैसे कि किसके अंदर प्रेजेंट होती है, टेरिडोफाइट्स के अंदर। बट जो हायर प्लांट्स होते हैं उनके अंदर हम बोलते हैं वेस्कुलर सिलेंडर। तो यहाँ पर आज हम करेंगे evolution of stelar system in pteridophytes, क्योंकि ये लोअर प्लांट्स के अंदर ही काउंट होते हैं, जैसे कि टेरिडोफाइट्स हैं, हायर के अंदर हम इसको as a vascular cylinder count करते हैं, होते वही चीज है। तो उसके अंदर कैसे इवोल्यूशन होता है कि इसके अंदर सबसे पहले कि stelar system हमने पढ़ लिया है कि होता क्या है, क्या है, फंडामेंटल यूनिट है वेस्कुलर सिस्टम की, उसको स्टील बोला जाता है। तो सबसे पहले हम करेंगे कि स्टील कितने टाइप का होता है, ठीक है। इवोल्यूशन के अंदर भी सेम यही क्वेश्चन आएगा। तो जो मेनली स्टील होता है वो दो तरीके से प्रेजेंट होता है। सबसे पहले protostele and second one is siphonostele. Protostele and siphonostele. अब प्रोटोस्टील्स के अंदर क्या होता है कि इसके अंदर बीच में होती है एक solid, uh, solid core of xylem, ये सॉलिड कोर ऑफ जाइलम हो गई। उसके बाहर से प्रेजेंट होता है फ्लोएम, जो कि सराउंड करता है कंप्लीटली जाइलम को। और उसके बाद में क्या होता है, प्रेजेंट होती है इसके अंदर pericycle and then is endodermis layer, ठीक है। ये होता है प्रोटोस्टील कि इसके अंदर देखा जाए तो जो वेस्कुलर सिस्टम होता है वही होता है, बट हम वेस्कुलर सिस्टम इसको काउंट नहीं करते टेरिडोफाइट के अंदर, क्या काउंट करते हैं, stelar system. तो इसके अंदर क्या है, सबसे पहले है यहाँ पर इनरमोस्ट लेयर के अंदर जाइलम, फिर क्या आ गया इसके अंदर जो सराउंड करता है जाइलम को, फ्लोएम। फ्लोएम के बाद में क्या आया इसके अंदर, पेरिसाइकल, और पेरिसाइकल के बाद में इंडोडर्मिस।
ये सिस्टम है। अब इसके अंदर हम देख रहे हैं कि जाइलम है, फ्लोएम है और पेरिसाइकल और एंडोडर्मिस। अब एक साइंटिस्ट था, साइंटिस्ट का नाम क्या था? ईएम्स एंड मैकडैनियल। इसने क्या कहा था कि देखो ये इंडोडर्मिस जो है बिल्कुल आउटरमोस्ट बाउंड्री है इसकी। तो उसने ये कहा था कि जो इंडोडर्मिस है stelar system की, स्टीलर के अंदर हम सिर्फ जाइलम और फ्लोएम को काउंट करेंगे, पेरिसाइकल इंडोडर्मिस को हम काउंट कर भी सकते हैं, नहीं भी, मेन फोकस है हमारा जाइलम और फ्लोएम के ऊपर है। तो ये सारा ही stelar system, लेकिन मेन फोकस हमारा जाइलम और फ्लोएम की पोजीशन कैसे प्रेजेंट होती है इसके अंदर। तो इस साइंटिस्ट ने क्या कहा था कि ये जो इंडोडर्मिस है stelar system का हिस्सा है, क्योंकि ये सराउंड करता है, चारों तरफ से इसको घेरे हुए है stelar system को जो अंदर इसके प्रेजेंट है जाइलम और फ्लोएम। लेकिन उसने इसके अलावा जो और साइंटिस्ट थे उन्होंने क्या कहा कि इसके आउटरमोस्ट अब आएगा यहाँ पर कोर्टेक्स रीजन। तो उन्होंने ये कहा कि ये तो कोर्टेक्स, यहाँ पर जो कोर्टेक्स रीजन आएगा उसकी इनरमोस्ट लेयर है, न कि stelar system का पार्ट है। तो इसके बेसिस पर हम काउंट कर भी सकते हैं और औरों के बेसिस पर हम काउंट नहीं भी कर सकते, लेकिन हमारा मेन फोकस है क्या है यहाँ पर जाइलम और फ्लोएम के ऊपर कि वो कैसे प्रेजेंट होते हैं। तो इसके बाद में अब आ गया सिफोनोस्टील। सिफोनोस्टील के अंदर क्या होता है कि इसके बीच में पिथ रीजन प्रेजेंट होता है, एक एम्प्टी स्पेस है यहाँ पर, ठीक है, और इसको सराउंड करता है जाइलम रीजन। ये जाइलम यहाँ पर प्रेजेंट है। जाइलम के बाद में क्या था, यहाँ पर इसके अंदर प्रेजेंट था फ्लोएम, यहाँ वाले रीजन के अंदर फ्लोएम की फॉर्मेशन, एंड then क्या था पेरिसाइकल। पेरिसाइकल के बाद में फिर से क्या, endodermis outermost layer of stelar system. अब इसके अंदर प्रेजेंट है पिथ रीजन, ये है यहाँ पर पिथ रीजन, जबकि इसके अंदर कोई भी पिथ प्रेजेंट नहीं था, सॉलिड कोर ऑफ जाइलम यहाँ पर प्रेजेंट थे, इसके अंदर पिथ प्रेजेंट है। तो दोनों stelar system जो डिवाइडेड है, एक क्या है presence of pith region and दूसरा क्या है absence of pith region. Xylem और फ्लोएम की पोजीशन इनके अंदर यहाँ पर प्रेजेंट रहती कि जाइलम भी प्रेजेंट है फ्लोएम भी प्रेजेंट, लेकिन एक के अंदर पिथ प्रेजेंट और एक के अंदर अब्सेंट है। जिसके अंदर अब्सेंट है उसको हम बोलेंगे प्रोटोस्टील, यानी कि पिथ से बनने के पहले का जो स्टील था वो प्रोटोस्टील है। और पिथ के बाद में यहाँ पर क्या आ गया सिफोनोस्टील। जैसे कि हमने पोलिसिफोनिया के अंदर पढ़ा था कि उसके अंदर सिफोन एक पाइप लाइक स्ट्रक्चर होती है, और ये क्या है पाइप लाइक स्ट्रक्चर, यहाँ पर पिथ रीजन है। जो पिथ होता है वो पैरेन्काइमेटस सेल्स का भी फॉर्म हो सकता है, एक एम्प्टी स्पेस भी हो सकता है और स्क्लेरेन्काइमेटस सेल्स से भी फॉर्म हो सकता है। तो ये तीनों तरीके से प्रेजेंट हो सकता है। सबसे पहले हम करेंगे इसके अंदर प्रोटोस्टील। प्रोटोस्टील क्या होता है, फर्दर डिवाइडेड होता है टू पार्ट के अंदर।
Haplostele and next one is actinostele. Haplostele क्या होता है? सेम जैसा इसके अंदर होता है, क्या कि बीच में solid core of xylem present होती है और आउटर साइड के अंदर क्या प्रेजेंट होता है? फ्लोएम रीजन प्रेजेंट होता है, यानी कि प्रोटोस्टील को कैरी किए होता है, ऑलमोस्ट सिमिलर होता है इसके अंदर। बट जो एक्टिनोस्टील होता है, जैसे नाम से कि एक्टिव फॉर्म के अंदर है, तो वो क्या कर देता है, यहाँ पर वेरिएशन क्रिएट कर देता है। ये क्या होता है, ड्राइव्ड तो होता है हैप्लोस्टील से, but according to shape of xylem and phloem, कि इसके अंदर क्या है, जाइलम और फ्लोएम की जो शेप है वो चेंज होती रहती है, तो उसके बेसिस पर यहाँ पर फर्दर इसका डिवीजन होता है। तो उसके अंदर सबसे पहले आता है इसके अंदर एंगुलर, ये टाइप है किसकी, एक्टिनोस्टील की, तो हम इसको बोलते हैं एंगुलर एक्टिनोस्टील। इसके अंदर क्या होता है कि जाइलम यहाँ पर एंगुलर फॉर्म के अंदर प्रेजेंट होता है, ये सॉलिड कोर के अंदर होता है, जो कि रेडिएटिंग आर्म्स होती है इसकी, और प्रोटोजाइलम क्या होता है, टिप रीजन पे होता है इसके हर एक आर्म्स के, और इसको सराउंड करता है यहाँ पर चारों तरफ से फ्लोएम रीजन। यहाँ पर इस तरीके से प्रेजेंट होता है कि एक एंगल की फॉर्म में, ये एंगल की फॉर्म में, ठीक है। नेक्स्ट है इसके अंदर सेकंड वन क्या, सैटेलाइट। सैटेलाइट के अंदर क्या होता है कि ये जो एंगल फॉर्म में, ये मैंने थोड़ा डीप कर दिया, यहाँ पर इतना डीप नहीं होता है, बिल्कुल ये माइन्यूट सा होता है इस तरीके से एंगुलर फॉर्म के अंदर। इसके अंदर क्या होता है कि यहाँ वाले रीजन के अंदर जो जाइलम होता है और डीपन कर जाता है, और डीप होकर के यहाँ पर एक स्टार की शेप में दिखाई देने लग जाता है हमें। ये है यहाँ पर जाइलम। अब यहाँ वाले रीजन के अंदर फ्लोएम प्रेजेंट है, ये पैचेज के अंदर, यहाँ वाले रीजन के अंदर जो भी सराउंड करते हैं वहीं क्या, पेरिसाइकल एंड इंडोडर्मिस रीजन से। तो ये एक स्टार की शेप में, सैटेलाइट का मतलब क्या है, अगर स्टार शेप में यहाँ पर जाइलम प्रेजेंट है तो वो क्या हो गया, यहाँ पर फर्दर डीपन होकर के स्टार की शेप कर देता है, तो वो सैटेलाइट एक्टिनोस्टील। ये हम टाइप किसकी कर रहे हैं, एक्टिनोस्टील की। थर्ड वन है इसके अंदर प्लेक्टोस्टील। प्लेक्टोस्टील नेम से इंडिकेट हो रहा है like plate, plate like structure होती है। तो इसके अंदर क्या होता है कि यहाँ वाले रीजन के अंदर जो जाइलम होता है प्लेट लाइक स्ट्रक्चर गेन कर लेता है। जो रेड है यहाँ पर उसको मैं डिनोट कर रही हूँ, रेड, सॉरी जो जाइलम है वो हम शो कर रहे हैं यहाँ पर रेड पेन से। तो ये है जाइलम।
फ्लोएम जो है कॉन्टिन्यूसली इसके अंदर प्रेजेंट होता है, जो कि हर एक जो प्लेट लाइक स्ट्रक्चर है जाइलम की उसको सराउंड करता है, उसको चारों तरफ से घेरे हुए है। तो ये जाइलम है और ये फ्लोएम है। और जाइलम क्या है, यहाँ पर एक प्लेट लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, वहाँ पर प्लेट लाइक शेप के अंदर प्रेजेंट है। फोर्थ वन है इसके अंदर मिक्स्ड प्रोटोस्टील। मिक्स्ड प्रोटोस्टील के अंदर क्या होता है, यहाँ पर मिक्सिंग होती है प्रोटोस्टील की। तो उसके मिक्स फॉर्म के अंदर क्या होता है कि यहाँ वाले रीजन के अंदर जो जाइलम है, सॉरी रेड पेन से, जाइलम है वो पैचेज के अंदर प्रेजेंट होता है, काफी सारे टुकड़े हो जाते हैं उसके, और फ्लोएम यहाँ पर हर एक पैच को सराउंड करता है। ये फ्लोएम है और ये क्या है, जाइलम। Then pericycle, ठीक है, ये वाला रीजन है पेरिसाइकल, इसके चारों तरफ से फिर इंडोडर्मिस, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया, जाइलम एक टुकड़ों में डिवाइड हो गया है, मिक्स हो गया है, और वो क्या है, मिक्स क्या है, जो फ्लोएम है उसके अंदर ये टुकड़ों में अंदर डिवाइड हो गया है। फिफ्थ वन है इसके अंदर प्रोटोस्टील मिक्स्ड विद पिथ। अब ये देखो, ये आ गया एक अलग केस। इस अब तक हमने क्या कहा था कि जो पिथ है वो सिर्फ और सिर्फ सिफोनोस्टील में प्रेजेंट होता है, न कि प्रोटोस्टील के अंदर। बट इसके अंदर क्या आ गया, प्रोटोस्टील मिक्स्ड विद पिथ। तो इसके अंदर देखते हैं क्या होता है। इसके अंदर सेम वही कंडीशन, यहाँ वाले रीजन के अंदर फ्लोएम बाहर की साइड कंप्लीटली सराउंड करता है इसको। ये हो गया यहाँ पर फ्लोएम रीजन। अब यहाँ वाले रीजन के अंदर क्या होता है, ये जाइलम प्रेजेंट है, जैसे कि इसके अंदर मिक्स्ड प्रोटोस्टील, हमने यहाँ पर कहा कि प्रोटोस्टील, ठीक है, तो प्रोटोस्टील इसके पन-, अंदर, प्रोटोस्टील के अंदर क्या था कि जाइलम यहाँ पर टुकड़ों में डिवाइडेड हो गया था, सेम यहाँ पर डिवाइडेड है, बट यहाँ पर क्या करता है फ्लोएम इसको कंप्लीटली जो एक एक पीस है उसको सराउंड करता है, लेकिन इसके अंदर फ्लोएम यहाँ पर एक और एक कवरिंग दिखाई देती है, कैविटी, सॉरी एक स्पेयर की तरह दिखाई देता है, न कि हर एक पीस को कवर कर रहा है, इसमें हर एक पीस को कवर कर रहा है ये। तो यहाँ वाले रीजन के अंदर क्या होता है, यहाँ पर काफी सारी पैरेन्काइमेटस सेल्स प्रेजेंट होती हैं। ये पैरेन्काइमेटस सेल्स इन पीसेस को कवर करती है। तो इसके अकॉर्डिंग क्या हो गया यहाँ पर कि ये है यहाँ पर पैरेन्काइमेटस सेल्स। अब हमने क्या कहा था कि जो सिफोनोस्टील के अंदर पिथ प्रेजेंट होता है वो किसकी फॉर्म में प्रेजेंट होता है, या तो एम्प्टी स्पेस होता है या फिर क्या होता है स्क्लेरेन्काइमेटस सेल्स होंगी या पैरेन्काइमेटस सेल्स। तो ये यहाँ पर क्या है, पैरेन्काइमेटस सेल्स है। इसका मतलब अगर पैरेन्काइमेटस सेल्स है तो वो एक क्या है कि एक पिथ की तरह काउंट करते हैं हम पैरेन्काइमेटस सेल्स को, जो कि इन ओरों के अंदर नहीं थी, जो पिथ भी फॉर्म करती है। तो इस वजह से क्या हो गया, हम इसको काउंट करते हैं protostele mix with pith. Pith होता नहीं है लेकिन पैरेन्काइमेटस सेल्स है तो हम उसको एज ए पिथ यहाँ पर काउंट कर रहे हैं। तो ये पार्ट किसका है, प्रोटोस्टील का। नेक्स्ट हम आते हैं अब सिफोनोस्टील के ऊपर। सिफोनोस्टील यहाँ पर फर्दर डिवाइडेड होता है। तो सिफोनोस्टील करेंगे अब हम। तो सिफोनोस्टील हम पहले कर चुके थे कि जिसके बीच में पिथ प्रेजेंट होता है वो सिफोनोस्टील होता है। तो सिफोनोस्टील भी फर्दर यहाँ पर डिवाइड है, जैसे कि यहाँ पर प्रोटोस्टील डिवाइड था। तो सिफोनोस्टील के अंदर क्या होता है, सबसे पहले डिवाइडेड होता है कि जो जाइलम और फ्लोएम की पोजीशन होती है उसके अंदर वो किस बेसिस पे प्रेजेंट होते हैं। तो ये फर्दर जो जाइलम और फ्लोएम की पोजीशन होती है उनके बेसिस पर ये दो टाइप के अंदर डिवाइडेड है। First one is ectophloic and next one is amphiphloic. Ectophloic के अंदर क्या होता है, इसके अंदर सेम बीच वाले रीजन के अंदर पिथ प्रेजेंट होता है। पिथ यहाँ पर सराउंड किया हुआ होता है जाइलम, जाइलम रीजन प्रेजेंट है। जाइलम के बाद में यहाँ पर प्रेजेंट है फ्लोएम, ये वाला रीजन यहाँ पर फ्लोएम। फ्लोएम के बाद में यहाँ पर क्या है, पेरिसाइकल, और पेरिसाइकल के बाद में यहाँ पर क्या प्रेजेंट था, एंडोडर्मिस, एंडोडर्मिस रीजन, ये कवरिंग है कंप्लीटली। तो यहाँ वाला ये रीजन क्या था, ये है पिथ, पिथ के बाहर से आ गया जाइलम, जाइलम के बाहर से क्या है, फ्लोएम, और फ्लोएम के बाहर से पेरिसाइकल एंड इंडोडर्मिस। ये है एक्टोफ्लोइक, ठीक है। अब इसके अपोजिट एक्टो के अंदर क्या है, सिर्फ एक सिंगल फॉर्म में है, एक यहाँ पर जाइलम है, एक बार फ्लोएम प्रेजेंट है, यहाँ पर एक एक कंडीशन के अंदर है। एम्फी वर्ड आपने पहले भी सुना है कि एम्फीबियन एनिमल्स, तो एम्फीबियन क्या होते हैं, जो बोथ कंडीशन के अंदर सर्वाइव कर जाते हैं, वाटर के अंदर भी एंड विदाउट वाटर भी। तो सेम एम्फी वर्ड का मतलब यहाँ की दो कंडीशन है इसके अंदर। दो कंडीशन कैसे है इसके अंदर, सबसे पहले यहाँ पर ये क्या है कि अपोजिट फॉर्म के अंदर देखो इसके अंदर क्या है, आ, पहले एक बार हम डायग्राम ड्रॉ करते हैं। पहले यहाँ पर आ गया पिथ रीजन, मिडल में पिथ रहेगा क्योंकि ये क्या है, सिफोनोस्टील है, सिफोनोस्टील। अब बाहर से इस पिथ रीजन के यहाँ पर क्या प्रेजेंट है इसका देखो, आउटर साइड से स्टार्ट करते हैं हम। यहाँ पर क्या था, ये पेरिसाइकल और ये आउटर मोस्ट था एंडोडर्मिस। अब इसके अंदर क्या है देखो, सबसे पहले यहाँ पर जाइलम प्रेजेंट था बट इसके अंदर आया है एंडोडर्मिस। एंडोडर्मिस के अंदर की लेयर क्या थी, इसके अंदर पेरिसाइकल, तो यहाँ पर फिर आ गया पेरिसाइकल। अब पेरिसाइकल के अंदर की लेयर क्या है, फ्लोएम, तो यहाँ पर हमने कवर कर दिया इसको फ्लोएम से, ये वाला रीजन आ गया फ्लोएम रीजन। फ्लोएम के बाद में यहाँ पर लेयर किसकी आई, जाइलम की, ये आ गया जाइलम रीजन। अब इसकी सेम कंडीशन जैसे ये प्रेजेंट है इसके अंदर, जाइलम के बाद क्या आया था यहाँ पर, फ्लोएम, तो जाइलम को सराउंड करेगा फिर से यहाँ पर फ्लोएम। जाइलम के अंदर भी, अंदर साइड भी फ्लोएम है और जाइलम के बाहर साइड भी फ्लोएम है। इसके बाद में क्या आई थी, पेरिसाइकल, एंड पेरिसाइकल के बाद में क्या था, फिर से यहाँ पर एंडोडर्मिस लेयर आउटरमोस्ट, ठीक है, सेम कंडीशन। अब देखो नेम से ही इंडिकेट हो रहा है, ये पिथ रीजन दोनों के अंदर प्रेजेंट है, एमपी दो बार। यहाँ पर क्या है कि आउटर मोस्ट और इनर मोस्ट, जैसे कि क्या था कि सबसे पहले यहाँ पर क्या था, जाइलम, जाइलम रीजन है। जाइलम किससे सराउंड है, दोनों साइड से फ्लोएम से, बाहर की साइड भी अंदर की साइड भी, दोनों साइड फ्लोएम है। फ्लोएम, अब ये फ्लोएम हो गया, ये फ्लोएम हो गया, फ्लोएम किससे कवर्ड है यहाँ पर, पेरिसाइकल से, ये आ गया पेरिसाइकल, दो पेरिसाइकल हो गई, inner most and outer most. अब ये दोनों किससे कवर्ड है, एंडोडर्मिस से, इसके अंदर भी इंडोडर्मिस और बाहर भी इंडोडर्मिस, बोथ साइड, ठीक है। तो अब ये क्या है कि दो दो बार प्रेजेंट है, एक्सेप्ट the pith region, pith तो एक ही है इसके अंदर जो कि मिडल वन होल रीजन होता है। तो यहाँ पर जाइलम को सराउंड करते हैं दो फ्लोएम, दो पेरिसाइकल, दो एंडोडर्मिस, यानी कि दो दो प्रेजेंट है, दो दो फॉर्म में प्रेजेंट है, inner most and outer most. तो ये कंडीशन क्या होगी, एम्फीफ्लोइक।
जबकि एक्टोफ्लोइक के अंदर क्या है, सब सिंगल फॉर्म के अंदर प्रेजेंट है, एक जाइलम है, एक फ्लोएम, एक बार फ्लोएम सराउंड करता है, फिर पेरिसाइकल, फिर एंडोडर्मिस है, तो ये एक एक फॉर्म में प्रेजेंट है। इस तरीके से ये एक्टोफ्लोइक और एम्फीफ्लोइक। नेक्स्ट जो है सिफोनोस्टील फर्दर डिवाइड करता है किसके बेसिस पर कि according to leaf gap. First one किसके बेसिस पे, according to presence of, uh, sorry position of xylem and phloem. अब दूसरा किसके अकॉर्डिंग है, according to, according to presence of leaf gaps. Leaf gaps कैसे कि जैसे देखो ये stelar system क्या है कि ऑब्वियसली हम वैस्कुलर सिस्टम जाइलम और फ्लोएम जो एक प्लांट के अंदर प्रेजेंट होते हैं, तो प्लांट का हम ये स्टेम वाला पोर्शन देखा अभी तक। अब इसके यहाँ से लीफ भी निकलती है, कोई एक ब्रांच भी निकलती है, तो यहाँ पर अगर लीफ निकल रही है तो लीफ का भी वहां पर एक ट्रेसेस दिखाई देंगे, लीफ गैप दिखाई देगा यहाँ पर stelar system में, उसका भी इंडिकेशन दिखाई देगा। तो उसके बेसिस पर कि उस stelar system के अंदर लीफ गैप प्रेजेंट है या फिर स्टेम गैप्स या लीफ ट्रेसेस या स्टेम ट्रेसेस प्रेजेंट है या फिर अब्सेंट है। तो इसके बेसिस पर क्या होता है कि फर्दर फिर से ये दो पार्ट के अंदर डिवाइडेड होता है। उसके अंदर क्या होता है, first one is sorry cladosiphonic and second one is phyllosiphonic. Word थोड़े हैं आपको अटपटे लगेंगे, बट जब आप करोगे तो आपको ये बहुत ज्यादा फैमिलियर लगेंगे। क्लैडोसिफोनिक के अंदर क्या होता है, देखो अब ये जो दोनों stelar system है ये यहाँ पर एक्टोफ्लोइक फॉर्म के अंदर भी प्रेजेंट हो सकते हैं, एम्फीफ्लोइक के अंदर भी, क्योंकि लीफ गैप इसके अंदर भी प्रेजेंट हो सकता है और इसके अंदर भी प्रेजेंट हो सकता है। क्लैडोसिफोनिक के अंदर क्या होता है, कोई भी, अ, लीफ गैप नहीं होता है, तो अब्सेंस होता है इसके अंदर, absence of leaf gap, but इसके अंदर लीफ गैप प्रेजेंट होता है। तो इसके अंदर क्या होता है कि कोई भी हम एक्टो का ले लेते हैं, एम्फी का बनाने में थोड़ा ज्यादा टाइम लगता है, कि इसके अंदर क्या होता है, कोई भी जैसे कि पिथ रीजन तो रहेगा ही रहेगा इसके अंदर, ये जाइलम हो गया, उसको सराउंड करता है यहाँ पर फ्लोएम रीजन, फ्लोएम को सराउंड कर दिया किसने, पेरिसाइकल ने, और पेरिसाइकल के बाद में इंडोडर्मिस। तो ये यहाँ पर क्या है, कंप्लीटली stelar system present है। और यहाँ वाले रीजन के अंदर से फिर से यहाँ पर क्या एक, अ, ट्रेसेस दिखाई देते हैं यहाँ वाले रीजन के अंदर सेम फॉर्म के अंदर की जैसे जाइलम और फ्लोएम इनके अंदर प्रेजेंट होते हैं वैसे यहाँ पर एक ट्रेसेस दिखाई दे। तो ये यहाँ पर क्या है, लीफ ट्रेसेस अब देखो ये कंप्लीटली यहाँ तो कंप्लीट फॉर्म में प्रेजेंट था सर्कल, सर्कुलर फॉर्म के अंदर, लेकिन यहाँ पर क्या है, इनकम्प्लीट हो गया कि एक गैप प्रेजेंट हो गया। गैप किसकी वजह से है कि यहाँ से एक लीफ राइज हो रही है, उसकी वजह से यहाँ पर लीफ ट्रेसेज है, यानी कि लीफ गैप है यहाँ पर। तो अगर इसके अंदर प्रेजेंट है लीफ ट्रेसेज वहां से दिखाई दे रहे हैं तो वो कौन सा होगा, फाइलोसिफोनिक। और दूसरा क्या होगा जिसके अंदर नहीं है, कॉन्टिन्यूस फॉर्म के अंदर प्रेजेंट है, वो है क्लैडोसिफोनिक। नेक्स्ट अब इसके अंदर क्या होता है कि जैसे कई प्लांट के अंदर हम देखते हैं कि जो लीफ होती है एक अराइज न होकर के मल्टीपल फॉर्म के अंदर अराइज होती है, तो उसके बेसिस पर भी क्या होता है कि इसके अंदर अकॉर्डिंग टू किसके बेसिस पर, ओवरलैपिंग के बेसिस पर, ओवरलैपिंग एंड नॉन ओवरलैपिंग, कि उसके अंदर ओवरलैपिंग है कि नहीं है। तो फर्दर ये फिर से दो पार्ट के अंदर डिवाइडेड है। कौन से के अंदर, first one is solenostele, next one क्या है, डिक्टायोस्टील। सोलेनोस्टील के अंदर क्या होता है, ये यहाँ पर जैसे कि ये प्रेजेंट है कि इसके अंदर काफी सारे लीफ गैप प्रेजेंट होंगे, बट वो एक दूसरे से ओवरलैप नहीं करते दिखाई देंगे। तो इसके अंदर क्या होता है, नो ओवरलैप, कोई भी लीफ एक यहाँ पर है एक यहाँ पर, कोई भी ओवरलैपिंग नहीं है उसके अंदर। बट डिक्टायोस्टील के अंदर क्या है, इसके अंदर मल्टीपल अमाउंट के अंदर लीफ ट्रेसेज राइज है वहां पर, और वो क्या करती हैं कि यहाँ पर उनके अंदर ओवरलैपिंग होती है। जैसे कि ये यहाँ पर stelar system प्रेजेंट है। अब यहाँ वाले रीजन के अंदर सेम वही जैसे औरों के अंदर था, फ्लोएम सराउंड करता है, इसको फ्लोएम सराउंड कर दिया, इसको कर दिया, इसको कर दिया, इसको कर दिया। अब देखो इस वाले सिस्टम के अंदर क्या है कि यहाँ वाले रीजन के अंदर ये वाला रीजन है, इसके अंदर अगर हम देखते हैं ये वाला रीजन एक दो और मैं कर देती हूँ, जैसे कि यहाँ वाले रीजन के अंदर। अब इसके अंदर देखो यहाँ पर ये एक प्रेजेंट था, दो प्रेजेंट था, तीन था, इनके बीच में गैप था, लेकिन यहाँ पर ये एक लेयर है और दूसरी लेयर यहाँ पर इस वाले गैप को ओवरलैप करती हुई दिखाई दे रही है, तो इसके अंदर ओवरलैपिंग हो गई है। तो यहाँ वाले रीजन के अंदर अगर ओवरलैपिंग हो रही है तो उसका मतलब क्या है कि ये डिक्टायोस्टील है। अगर ये सिंगुलर फॉर्म एक सिंगल लेयर प्रेजेंट होती तो वो कौन सा होता, सोलेनोस्टील होता। अगर यहाँ पर मल्टीपल लेयर है, जैसे कि एक लेयर ये हो गई लीफ ट्रेसेस की, एक ये हो गई, एक और हो गई, तो वहां अगर ऐसी कंडीशन होती तो उस stelar system को हम बोलेंगे पॉलीसाइक्लिक।
पॉलीसाइक्लिक के अंदर भी कौन सा? डिक्टायोस्टील, क्योंकि डिक्टायोस्टील के अंदर ही ओवरलैपिंग होती है तो मल्टीपल, जैसे कि हम ये कह सकते हैं सोलेनोस्टील के अंदर सिर्फ एक सिंगल लेयर के अंदर लीफ प्रेजेंट होती हैं और उनके अंदर कोई भी यहाँ पर ओवरलैपिंग नहीं होती है। तो ये थे यहाँ पर, यहाँ पर सिफोनोस्टील और एक्टिनोस्टील, सॉरी प्रोटोस्टील एंड सिफोनोस्टील। अब इसके बाद में एक और stelar system आता है यूस्टील। ये इन दोनों से अलग होता है। हमने सिर्फ दो ही यहाँ पर किए थे, लेकिन ये थोड़ा सा अलग कैसे है कि इसके अंदर क्या होता है, ये होता तो एक्टोफ्लोइक के तरीके से है। एक्टोफ्लोइक कौन सा था इसके अंदर? ये वाला, ये देखो एक्टोफ्लोइक, जो कि सिफोनोस्टील का ही एक पार्ट है। तो इसके अंदर क्या होता है कि वेस्कुलर बंडल होते हैं, जबकि हम ये क्या कह रहे थे कि हम इसके अंदर stelar system को काउंट करेंगे, न कि वेस्कुलर बंडल को। तो इसके अंदर जो भी वेस्कुलर बंडल होंगे वो यहाँ पर, सॉरी, जो वेस्कुलर सिलेंडर होता है, जैसे कि ये पूरा सिलेंडर था बट ये डिवाइड हो गया है और डिवाइड होकर के ये काफी सारे यहाँ पर फॉर्म करेगा किसकी, वेस्कुलर बंडल की। ये वेस्कुलर बंडल है जिसके अंदर सेम क्या प्रेजेंट है, जाइलम और फ्लोएम रीजन। तो अगर इस तरीके से जो वेस्कुलर सिलेंडर है वो वेस्कुलर बंडल के अंदर डिवाइड हो गया और सेपरेशन होता है उनका किसकी वजह से, यहाँ पर ये पैरेन्काइमेटस सेल्स हैं, पैरेन्काइमेटस सेल्स या फिर हम इनको कह सकते हैं मेडुलरी रेज। तो इसके अकॉर्डिंग अगर मेडुलरी रेज से डिवाइडेड है तो हम ये कह सकते हैं कि वो कौन सा है, यूस्टील। अगर यहाँ पर वेस्कुलर सिलेंडर डिवाइड है वेस्कुलर बंडल के अंदर, किसके, मेडुलरी रेज के थ्रू। तो इस तरीके से हमारा यहाँ पर stelar system जो दो पार्ट के अंदर डिवाइड था, जिसके अंदर प्रोटोस्टील और सिफोनोस्टील। प्रोटोस्टील के अंदर कोई पिथ नहीं प्रेजेंट होता, सिफोनोस्टील के अंदर पिथ प्रेजेंट होता है। आप इस यही करोगे तभी टेरिडोफाइट समझ में आएँगे, तो पहले इसकी एक एक टर्म को समझ लेना।